So everybody कैसे हो आप लोग आसा करता हूँ बहुत बढ़ी आ होंगे देखे दोस्तो अभी के इस वीडियो में practically हम आपके साथ में जो vacancies का update share करने वाले हैं ये बहुत ही based होने वाला है जी हाँ मैं बता दू तो यहाँ पे आपके लिए सुनहरा मौका है सबसे high salary कमाने का आफसर है और ऐसे ही बता दू कि ये companies में बार बार requirements नहीं आता को लकाता location में because I am sharing for you please collect now all informations and बाद में call करना है कैसे call करना है क्या process है वीडियो में साड़ा कुछ पता चलेगा और वीडियो को अभी तक एक like नहीं किये तो like जरूर करें क्यूंकि ये जो vacancies है इसके लिए कम से कम like का target है 50 लाइक जो कि आप लोग कंप्लीट करा ही दोगे तो 50 लाइक कम से कम target है लाइक कीजिए चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कीजिए और जहां तक हो वीडियो को share भी कीजिए ताकि आपका एक शेयर एक लोगो को कम से कम रोजगार दिला सकती है चलिए वीडियो सुरू कि आपको बताया जाए फिल्हाल टॉपिकस के ऊपर वीडिए डिखिए टाटा कंपनी जो है वो बहुत बेहतरीन कंपनी है टाटा कंपनी में काम करने के लिए कौण नहीं चाहता वीकॉस्ञा टाटा कंपनी में जो आपने सेलरी लेखा है रूमँ फूट स्री देखा है यह स समझ गए होंगे कि हम किस topic के उपर आपके साथ में practically बात करने वाले देखिए कोलिकता location में बउ बजार location है ठीक है न जी बउ बजार में एक office है I am not sharing name वगेरा कुछ भी हम नहीं share करेंगे एक बउ बजार में है एक सिरी रामपूर में है और एक हावडा में है तीन location में अभी तक research में यही पता चला है कि यह तीन location के जो placement agency है एक एक placement agency और हावडा में दो placement agency है ठीक है तो हावडा में दो placement agency है CD रामपूर में एक है और आपका कोलकता के बउ बाजार में एक placement agency है पता चला है कि यह जो टाटा कमपनी का रिक्वरिमेंट है उनके पास में बहुत ज्यादा आता है और केंडिडेट नहीं हमें टेलिग्राम पे टॉकिंग्स किया था कि सर ऐसी ऐसी बात है क्या यह रियल हो सकता है 18,000 उपे सेल्डी पलस रहना पलस चार टाइम खाना हमें ओफ़र्ड किया जा रहा है और हम एक पांचवी पास बंदे हैं अनपड है फिर भी हमें यह बताया जा रहा है कि आप हेलपर का काम करोगे थोड़ा मेहनत का काम है लेकिन इतना सेल्डी मिलेगा तो मुझे थोड़ा सा डाउट लगा तो फिर हमने हावरा के ओफिस वाले का नंबर लिया मैंने कॉल किया उनसे बात भी किया काबाई बात करने का तरीका कॉम्निकेशन इतना बेहतर है कि कोई भी बंदा फस ही जाएगा जरूर से फसेगा कोई कहने की बात नहीं है वेल बता कता लोकेशन है दोस्त कोल कता में पांचवी पास को अगर 18,000 साथ में रहना चार टाइम खाना मिलने लगे इस पोस्त के लिए तो मैं बोलता हूँ कोल कता का गरीबी दूर हो जाएगा वो कैसे गरीबी दूर होने का बात कैसे आगया तुदे को मैं बोलता हूँ कोल कता में मेजर ली सैलरी जो मिलते हैं 10 से 12,000 मिलते हैं रहना फिरी में मिल जाता है विकोज खाना उसी में होता है जो कि 10,000 रुपे मैक्सिमम बंदे कमाते हैं 12 गंटे काम करके यहां पे 8 गंटे काम बताते हैं महीने में 26 दिन काम बताते हैं सैलरी 18,000 रहना चार टाइम खाना फिरी क्या बिलीब करते हो आप आपको जब तक होसिय पार नहीं होगे अभी के टाइम में कोई भी उठाके ले जागा और कहां उठाके ले जागा वो गड़ी में डालेगा वो पूछेगा की बेटा कैसा लग रहा है बताओ मुझे मैं बोलता हूं मेरे दोस्त आप मेरे ओडियेंस हो आप हमारे सब्सक्राइबर सो आप हमें द सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा थैंक यू सो मच पो वाचिंगा